हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज का ये पोस्टर देखकर आपके दिमाग में एक ही कन्फ्यूजन होगा कि ऐसा क्यों लिखा गया है, मतलब कि इसका मतलब क्या है। अब ये आपके दिमाग में एक चीज़ चल रहा होगा कि जो बच्चे ITI में पढ़ेंगे वो पास होंगे या जो नहीं पढ़ेंगे वो फेल होंगे, यही आपके दिमाग में चल रहा होगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने कॉलेज के देख सकते हैं, कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जो कि पढ़ने में बहुत ही तेज़ होते हैं, लेकिन जब उनका रिजल्ट आता है तो देखा जाता है कि उनका बैक लग गया है या जो उनका अंक है बहुत ही कम मिला है। तो ऐसा क्या होता है जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ITI से जुड़ी हर एक जानकारी आपको मिलती रहती है और गाइडलाइन भी मिलती रहती है, ताकि आप ITI में जाएं तो परीक्षा जब दें तो आप ऐसी गलती ना करें। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा दोस्तों। सबसे पहले मैं लेके चलता हूँ इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको जानकारी देता हूँ। देखिए दोस्तों, ITI में जो छात्र पढ़ते हैं वो पास होते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। बहुत सारे छात्र क्या करते हैं, इंजीनियरिंग ड्राइंग में ही गलती करते हैं। अब इस समय तो जो परीक्षाएं हो रही, सीबीटी एग्जाम हो रही है, तो यहाँ पर ओएमआर का जो यहाँ पर सिलसिला था वो ख़त्म हो चुका है, तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होता है। उसमें आपको नेम एड्रेस वहाँ पर कुछ नहीं करना पड़ता है, वो आपको फिंगर से ही आपको वहाँ पर कोई हो जाता है, आपका वेरिफिकेशन हो जाता है कि ये स्टूडेंट ने ये परीक्षा दिया है। लेकिन जो आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का परीक्षा होता है, इसी में जो छात्र होते हैं ज़्यादातर फेल होते हैं। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि वो जो अपना रोल नंबर है सही से फिल नहीं कर पाते। अब से यहाँ पर आप कह रहे होंगे कि हमारा रोल नंबर है, हम सही से फिल नहीं करेंगे। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, आप गलत तरीके से फिल करते हैं। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कि वहाँ पे जो आपका क्रम से वहाँ पर फिल करने का तरीका होता है अंकों में और शब्दों में, इसी में गलती करते हैं, जो कि जो वहाँ पे टीचर जांचते हैं उनको बहुत ही कंफ्यूज होता है। और ऐसे में उनका जब आप अपना रोल नंबर ही सही नहीं लिखेंगे तो वहाँ पे जो आपका रिजल्ट आएगा उसमें आपका शो ही नहीं करेगा। और बाद में ये दिक्कत आती है कि हमारा रिजल्ट नहीं दिखा जा रहा है, हमारा क्या दिक्कत है। और आपसे सही बात है, आप कॉलेज में अच्छे थे, आपने पढ़ने में भी अच्छे थे, लेकिन ऐसा होता है कि आप एग्जाम में जाएं और वहाँ पे आपने अपना रोल नंबर ही सही नहीं लिखा, तो ये सबसे बड़ी कन्फ्यूजन होती है और टीचर भी आपको नंबर नहीं दे पाता है। यदि एक कॉलेज की बात होती कि कॉलेज में कापी आपका जांचा गया तो आपको टीचर जानता है कि आप तेज़ हैं, तो आपके कापी को एक बार नहीं दो बार देखे देगा और आपको मिला भी लेगा कि ये इस बच्चे का यहाँ पर कापी है, तो वो आपको नंबर दे देगा। लेकिन आपका कॉलेज पर नहीं जांचा जाता है, किसी दूसरे कॉलेज पे जांचा जाता है। इस समय ज़्यादातर जो किताबें यहाँ पर आ रही हैं या जो भी कापी जांची जा रही है वो आपका गवर्नमेंट कॉलेज पर ही जांची जा रही है। तो गवर्नमेंट कॉलेज वाले प्राइवेट कॉलेज के स्टूडेंट को नहीं जानते, इसलिए वो जो भी जांचते हैं और इनके पास इतना समय भी नहीं रहता है कि हर एक कॉपी को इतना विधिवत देखें और हर एक रोल नंबर मिला है, ऐसा नहीं। वो आपका केवल देखते हैं कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए और उसके अनुसार वो अंक लिखते हैं। लेकिन अंक भी उन कैसे दें जब आपने अपना रोल नंबर ही सही ढंग से नहीं लिखा, तो ये सबसे बड़ी दिक्कत होती है। और आपने कभी मिलाया होगा आपके कॉलेज में सहयोग भी जब किया जाता है, कहने का मतलब कि थोड़ा बहुत नकल भी कराया जाता है, तो सभी बच्चों को कराया जाता है। मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि सारे कॉलेजों में कराया जाता है, लेकिन अक्सर देखा गया है कि प्राइवेट कुछ कॉलेजों में कराया जाता है। लेकिन ऐसा आपको देखने को मिलता है कि हमने भी जो क्वेश्चन किया अगले वाले भी वही क्वेश्चन किया, लेकिन उसका नंबर कम क्यों है या उसका रिजल्ट ही नहीं आया, ऐसा क्यों होता है? ये सबसे बड़ा रीज़न होता है जो कि आईटीआई छात्र इसको बात को नहीं समझते हैं। वो सबसे पहले जाते तो क्वेश्चन जो भी कापी पाते हैं तो सही ढंग से नहीं लिखते हैं और बाद में जो भी यहाँ पर पेपर आता है उसको पेपर फटाफट हल करने लगते हैं। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है वो आपका रोल नंबर ही होता है। तो मैं सभी छात्रों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जब भी एग्जाम देने जाएँ तो सबसे पहले अपना रोल नंबर पर ध्यान दें, क्योंकि यदि आप फेल भी होते हैं तो रोल नंबर आपका सही रहेगा तो आपका रिजल्ट आएगा, अन्यथा आपका रिजल्ट नहीं आएगा और बाद में आपको फेल दिखा दिया जाएगा, जो कि आपका समय बर्बाद होगा। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आप एग्जाम में बैठिएगा तो रोल नंबर सबसे पहले लिखिएगा और सही ढंग से लिखिएगा। दोस्तों ये थी जानकारी जो कि मैं जानकारी उन छात्रों को देना चाहता था जो छात्र अभी उनका एग्जाम नहीं हुआ है, एग्जाम देने जाएंगे, तो इस बातों को ध्यान में रखते हुए आप जाइएगा।